नमस्कार, आज इस वीडियो में हम उमाशंकर जोशी के जीवन परिचय को जानेंगे, साथ ही साथ उनका कार्य क्षेत्र, उनकी काव्यगत विशेषताएं और उनकी भाषा शैली को समझेंगे। आप और भी कवियों और और भी रचनाकारों की वीडियोस को देख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप वहां जाकर इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। और यही कहूँगी, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और आगे और भी नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। छात्रों, मैं यही कहना चाहूँगी, वीडियो चाहे आपको अच्छा लगे चाहे बुरा लगे, अगर आपको अच्छा लगता है लाइक कीजिए, डिसलाइक अगर आपको ख़राब लगता है डिसलाइक कीजिए, या आप अपनी कोई राय देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। इससे चैनल को एक बूस्ट मिलता है, अदरवाइज़ चैनल में किसी तरह की कोई ग्रोथ नहीं होती और वो ग्रोथ एक स्टूडेंट्स के थ्रू ही हो सकती है। तो अब हम बिना किसी देरी के इस वीडियो की ओर बढ़ते हैं, जिसमें सबसे पहले हम उमाशंकर जोशी जी के जीवन परिचय को जान लेते हैं कि उमाशंकर जोशी का जन्म गुजरात के साबरकांठा जिले के एक गांव में 21 जुलाई 1911 ईस्वी में हुआ था। उनकी औपचारिक शिक्षा खंडों में पूरी हुई। 1930 में असहयोग आंदोलन में भाग लेने के लिए विद्यालय छोड़ दिया था। बाद में 1936 में मुंबई विश्वविद्यालय से एमए किया। अब इनका कार्यक्षेत्र देख लेते हैं कि उमाशंकर जोशी प्रतिभावान कवि और साहित्यकार थे। 1931 में प्रकाशित काव्य संकलन विश्व शांति से उनकी ख्याति एक समर्थ कवि के रूप में हो गई थी। काव्य के अतिरिक्त उन्होंने साहित्य के अन्य अंगों जैसे कहानी, नाटक, उपन्यास, आलोचना, निबंध आदि को भी पोषित किया है। आधुनिक और गांधी युग के साहित्यकारों में उनका जो स्थान है वो शीर्ष पर है। जोशी जी अध्यापक और संपादक भी रहे हैं। वे गुजरात विश्वविद्यालय में प्रोफेसर और विभागाध्यक्ष थे, फिर वहाँ के वाइस चांसलर भी बने। उन्हें राज्यसभा का सदस्य नामजद किया गया था। साहित्य अकादमी का अध्यक्ष बनाया गया। उन्नीस सौ उनासी में वे शांति निकेतन के विश्वविद्यालय के कुलपति नियुक्त भी किए गए। उन्हें अनेक विश्वविद्यालयों ने डी लिट की मानक उपाधियां भी दी। तो अभी तक उनका कार्यक्षेत्र देखा, अब उनकी काव्यगत विशेषताएं देख लेते हैं कि क्या उनकी काव्य की विशेषता रही है। जो कवि उमाशंकर की कविता में प्रकृति का बड़ा ही सुंदर वर्णन मिलता है। उन्होंने प्रकृति के आलंबन, उद्दीपन तथा मानवीकरण सुंदर रूपों का सुंदर एवं प्रभावशाली चित्रण प्रस्तुत किया है। वे जीवन के सामान्य प्रसंगों पर भी कविता लिखते रहे हैं। उदाहरण हम देख लेते हैं कि जैसे उनकी कविता है छोटा मेरा खेत, ये जो क्लास ट्वेल्थ में है ये चैप्टर और ये कविता, और इस कविता में उन्होंने अपनी कविता रचना की प्रक्रिया की तुलना किसान के खेत के साथ की है कि किस तरीके से किसान अपनी खेती को उपजाऊ बनाता है, उसमें वर्क करता है और किस तरीके से बीज बोता है, उसमें अंकुर फूटते हैं और पौधों का निर्माण होता है। उसी प्रकार जो एक कवि होता है वो कागज़ के पन्ने पे किस प्रकार अपनी रचना लिखता है।
ठीक है, इसी तरह उनकी दूसरी कविता है बगुले के पंख, ये भी क्लास ट्वेल्थ की ही कविता है और इसमें सुंदर दृश्यों की कविता कही जा सकती है, जिसका प्राकृतिक सौंदर्य पाठक को भी आकर्षित किए बिना नहीं रह सकता। जोशी जी आधुनिकतावादी भारतीय कवि थे। कविता के अतिरिक्त अन्य विधाओं में भी उन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया है। साहित्य की आलोचना में उनका विशेष स्थान रहा है। निबंधकार के रूप में वे गुजराती साहित्य में बेजोड़ माने जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रही हूँ जो एग्जाम के लिए ज़रूरी होती है। इनकी भाषा शैली देख लेते हैं। जोशी जी ने प्रायः सहज, सरल और साहित्य का भाषा का ही प्रयोग किया है। कवि का शब्द चयन पूर्णता भावानुकूल तथा प्रसंगानुकूल है। वह प्राय सटीक शब्दों का प्रयोग करते हैं। यत्र तत्र वह अलंकार प्रयोग द्वारा अपनी काव्य भाषा को सजाते भी हैं। वह जीवन के सामान्य प्रसंगों के लिए सामान्य बोलचाल की भाषा का प्रयोग करते देखे गए हैं। इसलिए भाव और भाषा दोनों पृष्ठों से उनका साहित्य उच्च कोटि का है। इनकी रचनाएं देख लीजिए। उमाशंकर जोशी जी की जो प्रमुख कृतियां हैं कि विश्व शांति जो है छह खंडों में है, गंगोत्री, निशीथ, गुलेल पोलांड, प्राचीना, आतिथ्य और वसंत वर्ष, महाप्रस्थान काव्यखंड, अभिज्ञा एकांकी, सापनाभर शहीद कहानी, श्रावणी मेणो विसामो उपन्यास, पारंग काजड़िया निबंध, गोष्ठी, उड़ाघीबारी, कलांत कवि, महारानेसट, स्वप्न प्रयाण संपादन, विश्व शांति में हिंसा और शांति के लिए किए गए गांधी जी के प्रयत्नों की महिमा का वर्णन है। इसे गुजराती काव्य में नए युग का प्रवर्तक माना जाता है। इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तासी और साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। तो इस तरीके से उमाशंकर जोशी जी के महत्वपूर्ण चीज़ों को हम जान चुके हैं जो एक एग्ज़ाम के पर्पज़ से इंपॉर्टेंट है, वो मैंने सभी चीज़ें बता दी है। उसके बाद भी आपको किसी तरह की कोई परेशानी या डाउट रहता है कमेंट करके छात्रों ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए और किसी तरह की कोई भी कमी अगर आपको लगती है तो आप कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट व शेयर ज़रूर कीजिए और नोटिफिकेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।